Hello everyone, how are you all doing? I hope all of you are doing great. So in this video we are going to do exercise of chapter हाथी साइकिल चला रहा था। बहुत प्यारी सी Poem है, इसकी वीडियो ऑलरेडी मैंने बना रखी है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप इस Poem की वीडियो देख सकते हैं और फिर वर्कशीट को सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले हम Poem रीड करेंगे, फिर वर्कशीट सॉल्व करेंगे। तो चलिए Poem को पार्ट्स में रीड कर लेते हैं। हाथी साइकिल चला रहा था, पीछे चींटी बैठी थी, झूम रहा था हवा में हाथी, चींटी शान से ऐठी थी। तो हाथी साइकिल चला रहा था और उसके पीछे चींटी बैठी हुई थी। दोनों खुशी खुशी से साइकिल चला रहे थे। तभी क्या हुआ, तभी चढ़ाई सीधी आई, लगे हांफने हाथी दद्दा, चरर मरर चू रुकी साइकिल, लगा सरकने पीछे चक्का। तभी एक ऊंची सी पहाड़ी आती है, सीधा रास्ता आता है खड़ा, उस पे जब साइकिल चलानी होती है तो हाथी दद्दा तो थक जाते हैं, साइकिल रुक जाती है और पीछे की तरफ सरकने लगता है उसका पहिया। चींटी चटकू दी साइकिल से, बोली मत घबराना दद्दा, आप पाँव पैडल पर मारो, मैं हूं ना देती हूँ धक्का। चींटी ने कहा कि आप घबराओ मत, मैं हूं ना। वो साइकिल से कूद जाती है, कहती है आप कोशिश करो, मैं आपको धक्का दूंगी आगे की तरफ। तो ये प्यारी सी Poem थी, इसकी वीडियो भी है, जरूर देखिएगा, बहुत प्यारी Poem है। नेक्स्ट है बातचीत के लिए हमें कहा है, आइए इस कविता पर एक कहानी बनाएं। दिए गए खाली स्थान को भरना है और कहानी को पूरा करना है। तो हाथी साइकिल चला रहा था, उसके पीछे चींटी बैठी थी, हाथी मजे से झूम रहा था, चींटी शान से ऐठी थी। आगे सीधी चढ़ाई आई और साइकिल चलाते चलाते हाथी हांफने लगा। साइकिल चरर मरर की आवाज करती हुई रुक गई और उसका चक्का सरकने लगा। हाथी की सहायता करने के लिए चींटी चट से साइकिल से कूदी और उसने हाथी को कहा कि दद्दा आप बिल्कुल मत घबराना, आप बस पैडल पर अपने पांव मारो, मैं हूं ना, मैं आपको धक्का दूंगी, आप घबराओ मत। अगला है, इस कविता में भी एक कहानी छुपी है, आप उस कहानी को आगे बढ़ाइए। चींटी ने साइकिल को जोर से धक्का दिया पर साइकिल आगे ही नहीं बढ़ रही थी। तो फिर इस कहानी को आगे बढ़ाना है, कुछ भी आप सोच के लिख सकते हैं, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दिया है। लेकिन चींटी और हाथी ने हार नहीं मानी, साइकिल को धक्का लगाते रहे। बहुत देर कोशिश करने के बाद दोनों ने साइकिल को चढ़ाई पार करा ही दी और खुशी-खुशी फिर से साइकिल की सवारी करने लगे। तो ये कहानी आप कुछ भी बना सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है कहानी लिखिए। यहाँ पर हमें इमेज दी गई है कछुआ और खरगोश की, इससे हमें कोई सी भी कहानी बनानी है। तो आप लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कछुआ और खरगोश की कहानी की, ये जाके आप देख सकते हैं। मैंने ऑलरेडी कहानी बना दी है, यहाँ बताऊंगी तो कोई मतलब नहीं है, आप वीडियो देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट है डरो मत, ये भी एक कहानी है, इसकी भी वीडियो बनी है, लेकिन इसको हम रीड कर लेते हैं क्योंकि कहानी लिख के दी हुई है। ओके, ये वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत अच्छी कहानी है, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
ये कहानी नरेंद्र की है। नरेंद्र को चंपक का पेड़ बहुत पसंद था। चंपक के पेड़ पर लटक कर झूलना उन्हें और भी ज्यादा पसंद था। चंपक का यह पेड़ उनके मित्र के घर लगा हुआ था। नरेंद्र जो एक बच्चा था उसे झूला झूलना बहुत पसंद था, वो भी पेड़ की डालियों को लटक कर। और ये जो चंपक का पेड़ है ये कहाँ था? नरेंद्र के एक मित्र के घर में था। नरेंद्र आठ साल की उम्र से ही अपने मित्र के घर खेलने जाया करते थे। हर दिन की तरह वे चंपक के पेड़ पर झूल रहे थे। तभी उनके मित्र के दादाजी वहां आए और बोले, नरेंद्र पेड़ से उतरो, दोबारा इस पेड़ पर मत चढ़ना। नरेंद्र झूला झूल रहे थे, इतने में उनके दोस्त के दादाजी आए। उन्होंने नरेंद्र को उतरने के लिए कहा और कहा, फिर इस पे कभी मत झूलना। नरेंद्र ने पूछा, क्यों दादाजी? इस पर दादाजी बोले, इस पेड़ पर एक दैत्य रहता है, दैत्य यानी भूत। तो नरेंद्र कहते हैं, उस दैत्य के बारे में कुछ बताइए ना दादाजी, मतलब भूत के बारे में और बताइए ना। तो दा... तो फिर दादाजी को डर था कि कहीं पेड़ की डाल टूट गई तो नरेंद्र पेड़ से गिर पड़ेंगे और उन्हें चोट लग जाएगी। दादाजी ने बताया, वो दैत्य बहुत डरावना है। ये बात सुनकर नरेंद्र को अचरज हुआ। वे बोले, दादाजी दैत्य के बारे में और बताइए ना। तो फिर दादाजी कहते हैं, वे पेड़ पर चढ़ने वालों की गर्दन तोड़ देता है। नरेंद्र दादाजी की बातें ध्यान से सुन के आगे बढ़ गए। यह देख दादाजी मुस्कुराए और वे भी आगे बढ़ गए। उन्हें लगा बालक दैत्य की बात सुनकर डर गया है, अब वह पेड़ पर नहीं चढ़ेगा। नरेंद्र दादाजी की बात सुनकर आगे बढ़ गए तो दादाजी को लगा नरेंद्र डर गया है दैत्य की बात से, अब नहीं झूलेगा। लेकिन दादाजी जैसे ही कुछ आगे बढ़े, नरेंद्र फिर से पेड़ पर चढ़ गए और डाल पर झूलने लग गए। तो फिर यह देखकर उनका मित्र जोर से चीखा, नरेंद्र तुमने दादाजी की बात नहीं सुनी, वह दैत्य तुम्हारी गर्दन तोड़ देगा, नीचे उतर जाओ, है ना। क्योंकि दादाजी ने कहा था कि इस पेड़ पर कौन है, दैत्य है। तो इस पर नरेंद्र क्या बोले? नरेंद्र ने हंसकर कहा, तुम भी कितने भोले हो, अगर दादाजी की बात सच होती तो मेरी गर्दन टूट चुकी होती, लेकिन ऐसा हुआ क्या? नहीं तो। मतलब नरेंद्र ने कहा कि अगर दादाजी सच बोल रहे होते तो मैं तो कब से झूल रहा हूँ, मेरी गर्दन तो कब से ही टूट गई होती, लेकिन दैत्य है ही नहीं तो गर्दन कैसे टूटेगी। यही तो किसी ने तुमसे कुछ कहा उस पर यकीन मत करो, खुद सोचो, इसलिए डरो मत। हमें सबकी बात सुननी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि हम ब्लाइंडली सब पे फेथ कर लें। हमें बात को समझना चाहिए और फिर उस पर विश्वास करना चाहिए। अगर सही है तो हर बात पे हमें विश्वास नहीं करना चाहिए। आगे चलकर यही बालक नरेंद्र स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। नरेंद्र जो बचपन में इतने निडर थे, वही आगे चलकर स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। स्वामी विवेकानंद बचपन से ही निडर और समझदार थे। I hope आपको कहानी अच्छी लगी होगी।
आस्तिक सिन्हा जी ने ये कहानी लिखी है। ये कहानी वीडियो फॉर्म में भी है, आप जाकर वो वीडियो भी देख सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस हमने बनाई हैं, सारी कहानी की बता दी, सभी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके साथ हमने इस चैप्टर की वर्कशीट को कवर कर लिया है। I hope आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा और बाकी के सभी चैप्टर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So if you like the video please like and share it and don't forget to subscribe Kalyan T V channel for more such videos. Thank you so much.